Welcome to study IAS. और आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। थोड़ा सा टेक्निकल हम आज की टॉपिक को लेके जाएंगे और थोड़ा साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, अब तक आप लोग जो वाईफाई यूज़ कर रहे थे वो आपका वाईफाई था Wi-Fi 6। उसके बाद यहाँ पे आप कह सकते हैं Wi-Fi 6E की बात आती है और उसके बाद आता है आपका Wi-Fi 7। हम ये वर्जन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर ये कौन डिसाइड करता है बेसिकली वर्जन कैसा होने वाला है, या Wi-Fi 8 कैसा होगा, Wi-Fi 7 Wi-Fi 6 से कैसा अच्छा है, क्या मतलब है इनका, तो ये सब कुछ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इंपॉर्टेंट है, मजा आएगा आप लोगों को और एक काफ़ी इंटरेस्टिंग ये आर्टिकल रहने वाला है। ओके, ध्यान से देखिएगा, कहीं पर कोई डाउट अगर होता है आपका तो वो आप मुझसे क्लियर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स वगैरह पूछकर। ओके, चलिए अब चालू करते हैं। पर उससे पहले बता दूं कि 24 नवंबर से हमारा आरंभ बैच जो कि बायलिंगुअल रहने वाला है वो स्टार्ट होगा। आप लोग जाइए और अपनी प्रिपरेशन को बहुत बेहतर करिए। साथ ही एक्सपीडिशन बैच है दोस्तों, ये इंग्लिश में है, तो जो बच्चे इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं वो इस बैच को 24 तारीख में भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको ऑफर मिल रहा है, बहुत अच्छे ऑफर्स हैं आप लोग के लिए। अभी जाइए और ऑफर अवेलेबल हैं, आप लोग अभी जाके ले लीजिए। और एडिशनल 10% के लिए आप लोग जो हमारा कोड है STUDY IAS का, उसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। 0% की ईएमआई भी अवेलेबल है, आप लोग इसका फ़ायदा भी उठाइएगा। और साथ ही सी सेट का जो एग्ज़ाम है जो कि 28 नवंबर तक आप कह सकते हैं, उसके लिए भी ऑफर अवेलेबल है, आपको बहुत अच्छे डिस्काउंट पे ये मिल रहा है। ईपीएफओ की जो क्लासेस हैं ये भी लाइव हो चुकी हैं, तो आप लोग जाके इसमें एनरोल कर सकते हैं। 20 नवंबर को सुबह 11 बजे रहने वाला है आपका UPSC CSC का जीएस कॉम्बैक्ट, जहां पे आप लोग एनरोल कर लीजिए हमारा कोड यूज़ करके, और हमारा कोड है STUDY IAS। ऐसे ही फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी अवेलेबल है, इसका फायदा आप लोग उठाइएगा। और कंपीट ऐप है जहां पे आप लोग बैटल करके 2 लाख तक के प्राइसेस और लैपटॉप भी जीत सकते हैं। अब बात करते हैं मेन हमारे टॉपिक की तरफ। देखिए, वाईफाई कनेक्टिविटी इस टाइम पे प्रेजेंटली मैं बात करूं तो आप लोग हर एक इंसान, हर एक इंसान यूज़ कर रहा होगा। हो सकता है इस टाइम पे जो आपके फ़ोन के नेटवर्क होंगे वो भी आप वाईफाई से कनेक्ट करके ही यूज़ कर रहे हों। आप लोग बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं वाईफाई, इंटरनेट, इन सब पे डिपेंडेंट हो गई हैं। मतलब कि सभी डिपेंडेंट हो गए, ऐसा नहीं है कि आप ही हैं, मतलब कि सभी डिपेंडेंट हो गए हैं। और जिस तरीके से पहले फ़ोन्स बहुत कॉमन थे कि सबके घर में फ़ोन वगैरह होंगे ही होंगे, अब वाईफाई सबके घर में हो गया है कॉमन। सबके घर में राउटर वगैरह की जो अवेलेबिलिटी है ये रहती है। अब लोग घर जाके नंबर नहीं, सीधा वाईफाई का पासवर्ड पूछते हैं। मेरे साथ भी कई बार हो चुका है, मेरे घर भी यहाँ पे लोग आए तो बाद में उन्होंने चाय पानी बोला, पहले उन्होंने बोला वाईफाई का पासवर्ड क्या है। तो ये चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा देखने को मिली और मतलब ये चीज़ें आ गई हैं, मतलब हम लोगों ने इस चीज़ को अडॉप्ट भी कर लिया है बहुत। आप कहते हैं हमारे यहाँ इंटर, मतलब इंडिया के अंदर तो जो इंटरनेट फैसिलिटी है काफ़ी चीप है बेसिकली।
तो इसीलिए अब हम लोग काफ़ी यूज़ कर रहे हैं और आगे तो बढ़ ही रहे हैं। ऑब्वियसली आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के पास इतनी ईजी एक्सेसिबिलिटी रहेगी चीज़ों की, आप लोग बहुत आसानी से अब यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके पढ़ाई कर सकते हैं कहीं बैठ के भी। अनअकैडमी जैसे प्लेटफॉर्म की मदद से आप लोग अपनी प्रिपरेशन को बहुत तगड़ा कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें अब हो चुकी हैं वाईफाई की सुविधा के बाद और ये फायदे आते ही जा रहे हैं, आगे भी इनसे बहुत फायदा होगा हमें। और अभी तो वेब 3.0 की बात करी जा रही है जो कि बिल्कुल अलग रहने वाला है और जो कि बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ यूज में आएगा, उसके बारे में भी देखेंगे। पर आज की वीडियो में Wi-Fi 7 के बारे में देखते हैं, एक नई जनरेशन है उसके बारे में देखते हैं क्या है ये। देखिए बताऊं मैं आपको, Wi-Fi 7 जो है वो अब तक का, मतलब कि मैं बताऊं आपको, हमारी पूरी इंडस्ट्री में जो यूज हो रहा है वाईफाई उसका एक नेक्स्ट लेवल लेके आता है। और ये दोस्तों पूरी तरीके से बेस्ड है IEEE 802.11 पे। ये एक स्टैंडर्ड है बेसिकली, मैं आपको बता दूं बीई स्टैंडर्ड करके है। इसकी स्पीड जो बताई जा रही है वो है थर्टी जीबी पर सेकंड की, और ये मेन स्ट्रीम में यहाँ पे यूज किया जा सकता है। कंपेयर करें अगर हम लोग Wi-Fi 6 से, तो उसकी जो यहाँ पे बैंडविड्थ स्ट्रेंथ थी वो थी आपकी 9.6 जीबी पर सेकंड। अब आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि 30 और 9.6 लगभग दुगना ही तो हो गया ये, तो दुगनी स्पीड का यहाँ पे फायदा मिल रहा है आपको Wi-Fi 7 के बाद। ये दोस्तों आप कह सकते हैं तिगुना, बेसिकली दुगना नहीं तिगुना ये आप कह सकते हैं हो गया है। अब आप लोग बहुत ईजिली 8K जो वीडियो कंटेंट है इसको भी आप कह सकते हैं यूज कर पाएंगे। Augmented reality AR, cloud computing, best gaming experience, ये सब आपको होने वाला है। देखिए जो भी कंटेंट आप लोग कंज्यूम करते हैं जहां पे वाईफाई या फिर इंटरनेट मेजर या फिर आप कह सकते हैं मेजॉरिटी में आपको एक साथ चाहिए होता है, उन सभी कामों में Wi-Fi 7 बहुत अच्छा रोल निभाएगा। ओके, अब ये कैसे डिफरेंट है, जो करंटली भी कौन सा चल रहा है हमारा, अभी हमारा Wi-Fi 6E ये स्टैंडर्ड हमारा चल रहा है। तो डिफरेंस क्या है इसमें? देखिए Wi-Fi 7 तो नेक्स्ट जनरेशन आ गया है, कोई बात नहीं, वो अच्छी बात है आ गया। पर Wi-Fi 6E क्या है, ये एक एनहांस्ड वर्जन है Wi-Fi 6 का, और ये इस टाइम पे डिलीवर करता है कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस वाईफाई नेटवर्क पे, मल्टीपल डिवाइसेस पे भी। Wi-Fi 7 40% फास्टर है और इसलिए दोस्तों ये आप कह सकते हैं हमें बेटर एनर्जी आउटपुट दे रहा होगा। जो Wi-Fi 6E है ये सपोर्ट करता है अप टू 8 डेटा स्ट्रीम्स एक टाइम पे, तो आप लोग एक टाइम पे इतना कुछ कर सकते हैं। और अगर Wi-Fi 7 के बारे में बात करते हैं तो Wi-Fi 7 एक टाइम पे एट द सेम टाइम ये दे रहा होगा 16 डेटा स्ट्रीम तक, तो दुगना हो गया कि नहीं होगा? तो आप लोग अब और ज्यादा फायदा उठा पाएंगे। आप लोगों ने अक्सर महसूस भी किया होगा, अगर आपका एक वाईफाई घर का, मेरे साथ हुआ था, रिश्तेदार आए हमारे घर में तो काफी सारे लोग हो गए, उसके बाद जब वाईफाई से कनेक्ट किया तो सबका नेट स्लो चलने लगा। ये एक प्रॉब्लम आई, इस प्रॉब्लम को भी दूर किया गया कहाँ पे, Wi-Fi 7 के अंदर। तो अगर मैंने ये लगवाता हूँ अपने घर पे Wi-Fi 7 वाला जो राउटर है, जो भी आप कहते हैं इसका सेटअप करवाता हूँ मैं, तो अगली बार जब रिश्तेदार आएंगे तो सबके यहाँ सेम नेट चलेगा। ओके, अब डिफरेंस समझते हैं Wi-Fi 6, Wi-Fi 6E और Wi-Fi 7 के अंदर। Wi-Fi 6 और Wi-Fi 6E जो है ये काफी हद तक तो रिलेटेबल है। हाँ, थोड़ा सा एडवांस फीचर है आप कह सकते हैं सिक्स ई के अंदर, वो अलग है हल्का सा। जो मैं बता दूं Wi-Fi 6 और सिक्स ई है, यहाँ पे आपको नाइन पॉइंट सिक्स जी बी तक मिल रहा है। जो यहाँ पे एग्जिस्टिंग फ्रीक्वेंसी बैंड है वो आपकी टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़, फिर आपकी फाइव गीगाहर्ट्ज़ और सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक है। अगर कंपेयर करते हैं इन दोनों को हम लोग Wi-Fi 7 के साथ, तो Wi-Fi 7 पूरे तरीके से रिलाई करता है multi-link operation पे और ये कंबाइन डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज को साथ में चलाता है और एक स्टेबल नेटवर्क परफॉर्मेंस दे रहा होता है। हमारी इंडस्ट्री के अंदर दोस्तों यहाँ बता दूं मैं आपको, एक जो नया स्टैंडर्ड है Wi-Fi का, ये सिग्निफिकेंटली अपग्रेड करेगा और ऐसा होता भी गया है। अब आप लोग के जो डिवाइसेस में हैवी एप्लीकेशंस हैं, ये लोग बहुत, आप लोग बहुत ईजिली चला सकते हैं। जैसे आप लोगों को पता है गेमिंग आप लोग अगर करते होंगे तो आप लोग तो पढ़ने वाले बच्चे हैं, आप लोग क्यों करेंगे गेमिंग, मत कीजिए गेमिंग। पर हो सकता है कई बार आप लोग ने महसूस किया होगा आपके फ़ोन में नेट तो होता ही होता है, लेकिन उसके बाद भी आपका जो वीडियो का लोडिंग वाला टाइम है ये दिखा देता है, वो सर्कल घूमने लगता है। तो ये सब क्यों होता है बेसिकली, सोचा आपने कभी? देखिए ये सब इसलिए होता है, क्यों? क्योंकि आपका जो नेटवर्क है बेसिकली, जो आपको नेट मिल रहा है आपके फ़ोन में, वो कंसिस्टेंट नहीं है, वो स्टेबल नेटवर्क नहीं है। तो Wi-Fi 7 आपको स्टेबिलिटी दे रहा होगा, तो ऑटोमेटिकली आपके बेनिफिट ही रहने वाला है उसमें। कब तक आएगा दोस्तों Wi-Fi 7, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। आप लोग कब तक अपने घर में ये फिट करवा पाएंगे? देखिए देखिए बहुत अभी हो सकता है इस पे काम तो चालू हो गया है, पर ऐसा हो जाएगा कि 2024 से पहले पहले आपको मिल जाएगा, टाइम है अभी, पर अभी कॉन्सेप्ट आ गया है तो आई एम द फर्स्ट जो कि आपको तुरंत यहाँ पर न्यूज़ दे रहा हूँ। और भी ऐसी न्यूज़ के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, तुरंत आपको मिलेगी। ओके, चलिए मजाक हो गया। पर अब देखिए, अडॉप्ट करने के लिए, इंटीग्रेट करने के लिए नए Wi-Fi स्टैंडर्ड को हम लोग को पहली चीज़ तो क्या चाहिए, ऐसे प्रोडक्ट चाहिए जो कि हम अपने एंड कंज्यूमर तक दे सकें। और ऐसा तो नहीं होगा दोस्तों कि एक बार आ गया अगर Wi-Fi 7 तो उसके अगले दिन ही आपके पास प्रोडक्ट मिल जाएंगे। तो अभी से 24 से आने से पहले पहले, उसके आने से पहले पहले हमारे पास प्रोडक्ट अवेलेबल होंगे हमारे मार्केट में, विच आर कैपेबल और which are supported by the Wi-Fi 7। Okay, कैसे मिल सकता है आपको, कैसे मिल सकता है? देखिए इसकी रेंज जो बताई जा रही है वो अप टू सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक है, काफ़ी बढ़िया है जो कि सपोर्ट करता है ये। और ये जो मैं बता दूं, जो राउटर है दोस्तों वो सेम रहने वाला है जो आपका सिक्स ई वाला है, तो आपको अपग्रेड अपग्रेड करने की तो जरूरत नहीं पड़ेगी उसमें। बस ये रहेगा कि जो आपका सिक्स ई वाला है उसे अनेबल्ड राउटर को एक सपोर्ट करवाना पड़ेगा। उसमें आप कह सकते हैं यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरर हैं वो खुद यहाँ पे अपग्रेड करेंगे आपके राउटर को, उसके बाद आप लोग बहुत ईजिली यहाँ पे यूज कर पाएंगे Wi-Fi 7। ओके, तो आई होप कि अब आपको चीज़ समझ में आ गई होंगी कि Wi-Fi 7 क्या है, कैसे आपको मदद मिलने वाली है और क्या आपके फायदे होने वाले हैं इससे। आई होप कि आपको मदद मिली होगी। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.